Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज मैं कर रही हूँ Gift Wrapping, जिसमें मैं डिफरेंट टाइप्स के गिफ्ट रैप करूँगी। सबसे पहले मैं बुक रैपिंग कर रही हूँ, जिसके लिए मैंने प्लेन सॉलिड कलर का wrapping paper लिया है। wrapping paper को मैं फ़ोल्ड कर लूँगी, यानी कि मैं बिल्कुल simple तरीके से इसे रैप नहीं कर रही हूँ। कुछ इंचेस मैंने फ़ोल्ड कर लिए हैं। नेक्स्ट मैं फोल्डेड wrapping paper को रैप करूँगी। जितना टाइटली आप पैक करेंगे उतना ही गिफ्ट अच्छा लगेगा। wrapping paper को सिक्योर करने के लिए टेप लगाने से पहले मैंने थोड़ा सा कॉर्नर से फोल्ड कर लिया है, इससे बहुत नीट लुक आएगा। बहुत थोड़ी सी एफर्ट डाल के आप गिफ्ट को बहुत ही प्रेजेंटेबल बना सकते हैं। मैंने गिफ्ट को रैप कर लिया है। रैप करने के बाद आप फाइनल लुक देख सकते हैं। इसमें एक पॉकेट सी बन गई है, जिसमें हम मैसेज कार्ड इजीली रख सकते हैं। आप चाहें तो फ्लावर भी ऐड कर सकते हैं। इस तरह simple गिफ्ट बॉक्स का लुक बहुत ही अट्रैक्टिव हो जाएगा और यकीनन रिसीव करने वाले को भी अच्छा लगेगा। नेक्स्ट हम सेकंड रैपिंग की तरफ चलते हैं, जिसमें मैं गिफ्ट बॉक्स रैप कर रही हूँ। इसके लिए भी मैंने सॉलिड wrapping paper लिया है और साथ रिबन ले रही हूँ। रिबन के साथ साथ मैं कुछ अल्फ़ाबेटिकल beads यूज़ कर रही हूँ, जो ईज़िली मार्केट में अवेलेबल हैं। सबसे पहले मैं इसको अच्छी तरीके से रैप कर रही हूँ। गिफ्ट रैप करने के बाद मैं कोई सा भी मैसेज सेलेक्ट कर लूँगी beads में से। आप लोग अपनी मर्ज़ी का मैसेज चूज़ कर सकते हैं, लाइक हैप्पी वेडिंग एनिवर्सरी या किसी का भी नाम। मैंने हैप्पी बर्थडे के beads सेलेक्ट कर लिए हैं और इनको अरेंज कर लिया है।
नेक्स्ट मैं रिबन में अल्फ़ाबेट्स भी डालती रहूँगी और इनको अरेंज कर लूँगी। ये ईज़िली रिबन में डल जाएंगे। इसी तरह आप कोई भी मैसेज चूज़ कर सकते हैं। मैं हर वर्ड अलग-अलग रिबन में एडजस्ट करूँगी और रिबन को अकॉर्डिंग टू बॉक्स मेजर करके कट कर लूँगी। एक्स्ट्रा पार्ट कट करने के बाद सेकंड वर्ड मैं दूसरे रिबन में डालूँगी और इसी तरह मैं थर्ड रिबन भी रेडी कर लूँगी। तीनों रिबन मैंने रेडी कर लिए हैं। आप लोगों को मैसेज क्लियर नज़र आ रहा होगा। अब मैं इनको टेप लगा लूँगी। बॉक्स का फाइनल लुक आप देख सकते हैं। मैसेज भी बहुत आसानी से पढ़ा जा सकता है। सेकंड गिफ्ट का फाइनल लुक कुछ इस तरह है। फाइनल Gift Wrapping के लिए मैंने डिफरेंट गिफ्ट सेलेक्ट किए हैं, जिनको मैं एक बॉक्स में एडजस्ट कर दूंगी। अगर आपको किसी को छोटे-छोटे दो तीन गिफ्ट देने हैं तो बॉक्स को फिल करने के लिए आप डिफरेंट ribbons यूज़ कर सकते हैं पॉपअप करने के लिए। मैंने यहाँ ब्राइट से कलर यूज़ किए हैं और साथ में मैसेज के लिए कार्ड भी रख दिया है।
और कार्ड मैं रिबन के ऊपर रख दूँगी। और मैंने बॉक्स को फुल कर दिया है रिबन से। इस गिफ्ट के लिए मैंने सॉलिड कलर यूज़ नहीं किया है, प्रिंटेड wrapping paper यूज़ कर रही हूँ और इसको रैप कर लूँगी। रैप करने के बाद मैं इसमें रिबन टाई करूँगी। रिबन की सिलेक्शन के लिए टिप ये है कि अगर हमने प्रिंटेड wrapping paper यूज़ किया है तो सॉलिड कलर की रिबन ज़्यादा अच्छी लगेगी, प्रिंटेड रिबन बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगेगी और इन्हेंस नहीं होगी। इसलिए मैं सॉलिड कलर की पिंक मैचिंग की रिबन यूज़ कर रही हूँ, जिस पे मैं बो बनाऊँगी। बो मैं बिल्कुल टॉप पे बना रही हूँ। बो को टॉप पे मैंने एडजस्ट कर दिया है। साइज़ अकॉर्डिंग टू आप गिफ्ट एडजस्ट कर सकते हैं। कॉर्नर्स में रिबन कट में कट कर लूँगी। और बो का फाइनल लुक आप देख सकते हैं। थर्ड गिफ्ट का फाइनल लुक रेडी है। इस तरह तीनों स्टाइल के Gift Wrapping ईज़िली आप स्टाइलिश तरीके से कर सकते हैं। बहुत ही इजी स्टेप्स हैं और हर एक का स्टाइल बहुत डिफरेंट है और इजी भी है। आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। Thanks for watching the video. Please subscribe to my channel and hit the bell icon.